प्रिय विद्यार्थियों, इस चैनल में आप सबका स्वागत है। अब तक 6 सेट देख चुके हैं, 6 टेस्ट हो चुका और इस 7वां टेस्ट आज हम लोग शुरू करेंगे। ये क्वेश्चन आया हुआ रहता है, आया हुआ क्वेश्चन जो पहले पूछा है उसी का हम डिस्कशन कर रहे हैं और डिस्कशन से जो क्वेश्चन नया बनेगा वो हमारे लिए बहुत उपयोगी होगा। वो ग्रुप डी हो, NTPC, दरोगा, सिपाही, सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी होगा। इसलिए ना सब इसे ध्यान से देखेंगे ना, पूरा वीडियो में क्वेश्चन देखेंगे, क्योंकि एक से एक इसमें कंसेप्ट है और कंसेप्ट बनाएंगे उतने ज़्यादा फायदा होगा। क्योंकि science क्वेश्चन अगर छूटा तो रिजल्ट छूट जाएगा, इसलिए science को मजबूत करना ज़रूरी है। तो पहला हम लोग देखेंगे सेट नंबर 7। सेट नंबर 7 का पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1। देखिए, पहला क्वेश्चन है, खाली जगह दिया हुआ कि समूह से संबंधित तत्वों को डी ब्लॉक तत्व के रूप में जाना जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा 3 से 12, यानी आंसर हो जाएगा इसका डी, इसका आंसर डी। अब देखिए, ग्रुप कहते हैं आवर्त सारणी के ऊर्ध्वाधर स्तंभ को, ऊर्ध्वाधर में वर्टिकल, ये आवर्त सारणी में ऊर्ध्वाधर स्तंभ को हम लोग कहते हैं ग्रुप यानी कि वर्ग। और आवर्त सारणी में क्षैतिज कतार को, माने हॉरिजॉन्टल रो, क्षैतिज कतार को हम लोग कहते हैं आवर्त। तो ग्रुप 1 और 2, ग्रुप 1 और 2 में जितने भी तत्व आते हैं वो एस ब्लॉक के होते हैं, एस ब्लॉक। और 3 से 12 तक डी ब्लॉक का तत्व है, इसको ट्रांजिशन एलिमेंट भी कहते हैं। 3 से 12 में जो भी तत्व है वो कहलाता है ट्रांजिशन एलिमेंट, ट्रांजिशन एलिमेंट। यह है पी ब्लॉक का तत्व, पी ब्लॉक। और लैंथेनाइड और एक्टिनाइड को एस ब्लॉक में रखते हैं। एस ब्लॉक में हो गया लैंथेनाइड, लैंथेनाइड एवं एक्टिनाइड, एक्टिनाइड एफ ब्लॉक का तत्व है। ब्लॉक का मतलब ये होता है कि जैसे अंतिम इलेक्ट्रॉन एस में गया तो एस ब्लॉक का तत्व हो गया, अंतिम इलेक्ट्रॉन अगर पी में है तो पी ब्लॉक का तत्व हुआ। तो इस तरह से ग्रुप 1 और 2 को हम लोग एस ब्लॉक में रखेंगे। 3 से 12 डी ब्लॉक, और डी ब्लॉक को हम कहते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट। डी ब्लॉक में जितने भी तत्व हैं ट्रांजिशन एलिमेंट कहलाएंगे। और 3 से 13 से लेकर के 18 तक पी ब्लॉक के तत्व हैं और लैंथेनाइड और एक्टिनाइड एफ ब्लॉक का तत्व होगा। तो ये देख रहे थे क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 2 में है कि धातु ऑक्साइड और अम्ल के बीच सामान्य अभिक्रिया के संबंध को किस रूप में लिखा जा सकता है? क्या धातु ऑक्साइड और अम्ल, मान लेते हैं कि मैग्नीशियम ऑक्साइड धातु का ऑक्साइड है और इसको संयोग कराए HCl से, HCl क्या है? एसिड है। धातु का ऑक्साइड और एसिड ये दोनों संयोग करेगा तो बनेगा MgCl2 plus H2O। यहाँ दो लिखेंगे, बैलेंस्ड हो जाएगा। MgO क्या है? धातु का ऑक्साइड हुआ, धातु का ऑक्साइड, और HCl हो गया अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और MgCl2 magnesium chloride हो गया साल्ट यानी लवण। लवण को इंग्लिश में लिखते हैं साल्ट, और ये हुआ जल। तो चॉइस में हम लोग देख लें कि धातु ऑक्साइड अम्ल मिलकर के लवण और पानी बनाता है, यानी आंसर इसका हो जाएगा सी। 2 नंबर का आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 2 देख लिए। क्वेश्चन है कि 1 बिलियन में पानी की 320 ग्राम मात्रा में नमक की मात्रा 42 ग्राम है। द्रव्यमान प्रतिशत द्वारा द्रव्यमान के संदर्भ में विलयन की सांद्रता की गणना करें। विलयन यानी हो गया सॉल्यूशन, सॉल्यूशन का हमको कंसंट्रेशन ज्ञात करना है, तो इसके लिए पहले हम लोग सूत्र जानेंगे। विलयन की सांद्रता, विलयन की कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन इंग्लिश में होगा। विलयन की सांद्रता बराबर हो गया विलेय का भार हो जाएगा या विलेय की मात्रा, विलेय जो पदार्थ घुला होता है घोल में उसको कहते हैं विलेय, तो विलेय की मात्रा हो जाएगा और नीचे हो जाएगा घोल की मात्रा या विलयन की मात्रा। तो विलयन की मात्रा में क्या, विलेय की मात्रा, विलायक की मात्रा, विलायक की मात्रा और प्लस विलेय की मात्रा। विलयन की सांद्रता हमको परसेंट में जानना है तो यहाँ गुना कर देंगे 100, 100 कर देंगे तो परसेंट हो जाएगा। तो विलेय की मात्रा है या नमक क्या है, विलेय, क्योंकि नमक को घुला रहे हैं पानी में तो नमक हो गया विलेय यानी 42 ग्राम अब बटे विलायक की मात्रा 320 और जोड़ विलेय की मात्रा, विलेय की मात्रा 42 और ऊपर में लिखेंगे 100, तो ये हो जाएगा आपको 4200 और नीचे हो गया 320 और 42 362। तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो आएगा 11.6%। तो 11.6 का मतलब हो गया आंसर बी, यानी 3 का हो जाएगा आंसर बी। क्वेश्चन नंबर 3 अभी देखें। अब क्वेश्चन नंबर 4, 4 नंबर क्वेश्चन क्या है ये देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 4, 4 में है कि निम्नलिखित में से किस तत्व के आयन का आकार सबसे बड़ा होता है। अब देखिए आयन का आकार पूछा है, पहला है आर्गन, फास्फोरस, क्लोरीन, सल्फर। तो पहले देखें कि फास्फोरस है तो फास्फोरस का होता है 15, सल्फर 16, क्लोरीन 17, आर्गन 18। का परमाणु संख्या लिखे हैं तो फास्फोरस का परमाणु संख्या 15, सल्फर का 16, क्लोरीन 17, आर्गन 18। पहले क्रम में सजा देंगे। और आवर्त में ये एक आवर्त का तत्व हुआ, एक आवर्त का मतलब कि फास्फोरस 15 है तो 2 8 5, इसका 2 8 6, 2 8 7, 2 8 8। तो एक ही आवर्त के सब तत्व हैं, जैसे 1 2 3 कक्षा की संख्या से आवर्त को हम लोग सूचित करते हैं। तो ये चारों तत्व एक आवर्त में हुए। आवर्त में बाएं से दाएं जाते हैं तो परमाणु का आकार घटता है। तो परमाणु का आकार घटना का मतलब क्या कि इसका आकार बड़ा, इससे इसका आकार छोटा, इससे छोटा ये, इससे छोटा ये हुआ। तो इसका मतलब कि आवर्त में बाएं से दाएं जाते हैं तो परमाणु का आकार छोटा होते जाता है। तो सबसे बड़ा इसमें कौन हो जाएगा? फास्फोरस, और सबसे छोटा आर्गन। तो आंसर कौन सा हो जाएगा कि आयन का सबसे बड़ा आयन पूछ रहा था तो कौन सा हो जाएगा? P B. Question number 5 में है कि वह सीधी नलिका कौन सी है जो लगभग 40 सेंटीमीटर लंबी होती है और शुक्राणुओं को वीर्य नलिका तक ले जाती है। तो इसका आंसर है ए, यानी 5 का ए, 5 का हो जाएगा ए। अब देखिए इसमें लिखा था शुक्रवाहिका कहते हैं वास डिफरेंस, ये स्पर्म को सेमिनल वेसाइकल तक पहुंचाता है। मूत्र मार्ग जिससे यूरिन निकलता है।
पेनिस यानी लिंग, ये जनन बाह्य जनन अंग है। अंडकोश की थैली जिसमें टेस्टिस उपस्थित होता है। तो इसका आंसर ए, 5 का आंसर हो गया ए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6। देखिए क्वेश्चन नंबर 6 में है कि 200 मीटर की ऊंचाई से एक वस्तु गिर रही है। 100 मीटर तक गिरने के बाद वस्तु में होगी, इसे मान लीजिए कि 200 मीटर की ऊंचाई से हम वस्तु को गिराए। अब कह रहा है कि 100 मीटर तक गिरने के बाद, मान लें कि यहाँ पर 100 मीटर, अब क्या होगा कि ऊंचाई से जैसे जैसे गिराएंगे स्थिति ऊर्जा का मान कमेगा, कारण कि एच का मान कमेगा, ऊंचाई घटते जाएगा, तो एच कम ना, माने स्थिति ऊर्जा कम, स्थिति ऊर्जा बराबर होता है mgh। तो एच जब कमेगा तो स्थिति ऊर्जा यानी कि पोटेंशियल एनर्जी कमेगा, और पोटेंशियल एनर्जी कमेगा तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा, गति ऊर्जा बढ़ेगा। कारण कि हर एक बिंदु पर कुल ऊर्जा नियत होता है, ऊर्जा में कोई अंतर नहीं होता है। तो स्थितिज ऊर्जा का मान घटेगा और गतिज ऊर्जा का मान बढ़ेगा। तो आंसर हो जाएगा कौन सा, अधिक गतिज ऊर्जा और कम स्थितिज ऊर्जा, यानी 6 का हो गया सी। 6 क्वेश्चन देख। अगला है कि 7 नंबर क्वेश्चन में कि अमोनियम फास्फेट का रासायनिक सूत्र क्या है। अमोनियम फास्फेट, अब देखिए अमोनियम का लिखते हैं NH4, इसकी वैलेंसी 1 है। आप फास्फेट का लिखते हैं PO4, इसकी वैलेंसी 3 है। अब क्या जब इसका सूत्र लिखेंगे तो ये 3 चल जाएगा इसके पास, अब 1 हो जाएगा इसके पास, यानी NH4 hall हो जाएगा 3 और PO4। तो इसका नंबर क्वेश्चन है कि चांदी का घनत्व 10.8 गुने 10 के पावर 3 किलोग्राम प्रति घन मीटर है तथा पानी का घनत्व 10 के पावर 3 किलोग्राम प्रति घन मीटर है, तब चांदी का आपेक्षिक घनत्व कितना होगा। ये आपेक्षिक घनत्व पूछा है, तो आपेक्षिक घनत्व के लिए पहले सूत्र जान लीजिए। आपेक्षिक घनत्व रिलेटिव डेंसिटी कहें या स्पेसिफिक डेंसिटी कहते हैं। तो ये आपेक्षिक घनत्व मतलब होता है तो किसी पदार्थ का घनत्व, किसी पदार्थ का घनत्व आप बटे 4 डिग्री सी पर शुद्ध जल का घनत्व, किसी पदार्थ का घनत्व बटे 4 डिग्री सी पर शुद्ध जल का घनत्व, आपेक्षिक घनत्व का सूत्र हो गया। विशिष्ट घनत्व कहते हैं या आपेक्षिक घनत्व, दोनों एक ही चीज़ है। इसको रिलेटिव डेंसिटी बोलेंगे या स्पेसिफिक डेंसिटी। तो सूत्र जानना जरूरी है। तो सूत्र हो गया किसी पदार्थ का घनत्व बटे 4 डिग्री सी पर शुद्ध जल का घनत्व। तो यहाँ पर चांदी दिया है 10.8 गुने 10 के पावर 3, तो 10.8 गुने 10 के पावर 3, और जल का दिया हुआ है 10 के पावर 3, तो ये तो कट जाएगा, बचेगा कितना 10.8। और आपेक्षिक घनत्व का कोई मात्रक नहीं होगा, चूंकि घनत्व घनत्व क्या होगा, कटेगा, इसलिए विशिष्ट घनत्व या आपेक्षिक घनत्व का कोई मात्रक नहीं है। तो आंसर हो जाएगा 10.8, यानी चॉइस हो गया ए। तो 8 का ए देख, एल्काइन में CnH2n-2, alkene में ENE last में लगेगा एल्किन, तो CnH2n ये हो गया एल्किन। तो एल्केन का CnH2n+2, alkene का CnH2n और एल्काइन का CnH2n-2। तो ये 9 नंबर क्वेश्चन हम लोग देख रहे थे और 9 का आंसर हो जाएगा सी। और क्वेश्चन नंबर 10 में है कि जाइलम एक खाली जगह दिया है, ऊतक है, नहीं जाइलम किस प्रकार का ऊतक है, तो ये जटिल अस्थायी ऊतक, जाइलम जटिल अस्थायी ऊतक है, यानी जटिल ऊतक में, अस्थायी ऊतक में दो तरह का होता है, सरल ऊतक और जटिल ऊतक। और जटिल ऊतक में दो हुआ, जटिल ऊतक कहते हैं कॉम्प्लेक्स टिश्यू, और जटिल ऊतक में पहला है जाइलम और दूसरा फ्लोएम। जटिल ऊतक में दो हुआ, जाइलम और फ्लोएम। ये संवहन ऊतक है, इसके द्वारा खाद्य पदार्थ या जल, खनिज लवण का संवहन होता है, एक पौधे के एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक पहुंचता है। तो जाइलम के द्वारा क्या जाता है, तो ज से जाइलम, ज से जल, तो जल का संवहन, जल के साथ घुला रहता है खनिज लवण, तो जल और खनिज लवण का संवहन जाइलम के द्वारा पौधे के नीचे से लेकर के, जड़ से लेकर के पत्ती तक होता है। और फ्लोएम फर्स्ट से फूड, फर्स्ट से फ्लोएम, तो पौधे में भोजन का निर्माण पत्ती में होता है और भोजन फ्लोएम के द्वारा पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचता है। तो ये जाइलम फ्लोएम ये संवहन ऊतक कहलाते हैं। ये इसी को कहते हैं जटिल ऊतक, क्योंकि इसमें भिन्न भिन्न प्रकार के सेल्स होते हैं, इसलिए इसको कहा गया जटिल ऊतक। तो ये क्वेश्चन नंबर 10 देख रहे थे, तो 10 में कौन सा हो जाएगा आंसर? बी, जटिल स्थायी यानी बी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 देखेंगे। 11 में क्या है, पहले खाली जगह दिया है, का गलनांक और क्वथनांक अति उच्च होता है। तो हीरा का गलनांक क्वथनांक क्या सबसे अधिक, यानी आंसर हो जाएगा ए। गलनांक माने किस पॉइंट पर गलेगा, पिघलेगा, क्वथनांक किस ताप पर खोलता है वो होता है क्वथनांक। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। अब 12 नंबर, 12 में देखेंगे संवेग बराबर पूछा है, संवेग बराबर क्या, तो जानते हैं संवेग को लिखते हैं हम लोग मोमेंटम, संवेग को मोमेंटम, और संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुना वेग, या P बराबर लिखते हैं mv। संवेग एक सदिश राशि है, सदिश का माने वेक्टर क्वांटिटी, माने इसके परिमाण और दिशा दोनों होता है। और इसका बीमा, ये डायमेंशन पूछता है, संवेग का बीमा मतलब डायमेंशन। मान के लिए लिखते हैं m, और वेग का आ गया LT के पावर -1 यानी MLT -1, ये हो गया इसका संवेग का डायमेंशन। तो ये 12 नंबर क्वेश्चन देख रहे थे। अब 12 नंबर का तो आंसर हो जाएगा कौन, द्रव्यमान गुणे वेग यानी डी, 12 का डी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13।
क्वेश्चन नंबर 13 में है कि विभिन्न माध्यम में 25 डिग्री सी पर ध्वनि की चाल के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। 25 डिग्री सी पर देखना है ध्वनि की चाल, तो स्टील में ध्वनि की चाल 5960 मीटर पर सेकेंड, निकेल में ध्वनि की चाल 6240 मीटर पर सेकेंड। तो ये दोनों 25 डिग्री सी पर जो चाल दिया है वो सही है। तो ये आंसर 1 और 2 यानी 13 नंबर का सी हो जाएगा। 1 और 2 दोनों सही है। ध्वनि की चाल भिन्न भिन्न माध्यम में भिन्न भिन्न होता है। 0 डिग्री सी पर निकाला गया है कि 0 डिग्री सी पर हवा में ध्वनि की चाल 332 मीटर पर सेकेंड, पानी में 1500 मीटर पर सेकेंड, लोहा में 5100 मीटर पर सेकेंड, स्टील में 5600 मीटर पर सेकेंड, एल्युमिनियम में 6400 मीटर पर सेकेंड। तो हर एक माध्यम में ध्वनि की चाल अलग अलग होता है ना। तो इस तरह से हम ध्वनि की चाल देखें। और अब देखते हैं 14 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 14 में है कि जब पौधे के किसी भाग की वृद्धि प्रकाश की ओर होती है तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। देखिए ये पौधे का भाग पर जाता है प्रकाश की ओर तो इसको कहा जाता है प्रकाशानुवर्ती यानी फोटोट्रोपिज्म, जो कहते हैं प्रकाशानुवर्ती। और प्रकाश की ओर और के लिए धनात्मक लिखते हैं, तो प्रकाश की ओर गति कहते हैं, गति करेगा तो कहलाएगा पॉजिटिव फोटोट्रॉपिक, फोटोट्रॉपिक धनात्मक प्रकाशानुवर्ती हिंदी में बोलते हैं। अब प्रकाश के विपरीत जब बढ़ता है, जैसे जड़ है तो जड़ प्रकाश के विपरीत जाता है तो कहलाएगा निगेटिव फोटोट्रॉपिक। इस तरह से जमीन के ओर अगर बढ़ रहा है तो पॉजिटिव जियोट्रॉपिक, और जमीन के विपरीत जा रहा है तो निगेटिव जियोट्रॉपिक। और टर्म को तोड़ेंगे, जैसे फोटो माने लाइट, ट्रॉपिक माने बढ़ना, पॉजिटिव माने ओर, प्रकाश की ओर बढ़ना पॉजिटिव फोटोट्रॉपिक। उस तरह से अगर कहे कि जमीन की ओर तो पॉजिटिव जियोट्रॉपिक, जियो माने पृथ्वी, ट्रॉपिक माने बढ़ना, पॉजिटिव माने ओर, माने जमीन की ओर बढ़ना पॉजिटिव जियोट्रॉपिक। तो इसका आंसर कौन सा आ जाएगा? तो धनात्मक प्रकाशानुवर्तन, यानी आंसर हो जाएगा ए। 14 का आंसर ए। और क्वेश्चन नंबर 15 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 15 में है कि एक बैगनी रंग का ठोस हैलोजन है ना, बैगनी रंग का ठोस हैलोजन है, तो इसका आंसर हो जाएगा आयोडीन, यानी 15 का ए। अब देखिए हैलोजन में अगर हैलोजन देखें तो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के अनुसार इसका स्थान 17वां में है, 17वां ग्रुप। तो ये हैलोजन होता है 17वां ग्रुप का तत्व। और इसमें पुराने पीरियोडिक टेबल के अनुसार इसका होता है 7A में रखते हैं हैलोजन को, और मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के अनुसार ये आ जाएगा 17 में। तो हैलोजन में कौन कौन उत्पादक, हैलोजन का माने लवण उत्पादक, जो लवण के उत्पादन में सहायक हो कहलाता है हैलोजन। तो हैलोजन ग्रुप में जैसे फ्लोरीन और क्लोरीन ये होता है गैस, ब्रोमीन ये द्रव होता है लिक्विड। पूछता है कि द्रव अधातु कौन सा है, तो ब्रोमीन, और द्रव धातु पारा, और आयोडीन स्टेटिन ये ठोस है, आयोडीन स्टेटिन ठोस यानी सॉलिड। तो पूछता है कि निम्नलिखित में कौन ठोस है, तो कौन हो गया आयोडीन स्टेटिन, द्रव ब्रोमीन, फ्लोरीन क्लोरीन क्या है, गैस है। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मकता फ्लोरीन में होता है, सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधता क्लोरीन में होता है ना। इतना क्वेश्चन इससे निकल रहा है और जितना क्वेश्चन निकले उस पर हम लोग को ध्यान देना आवश्यक है। तो ये हम 15 क्वेश्चन देख रहे थे और 16 क्वेश्चन नंबर देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 देखिए 16 में क्या है। 16 में है कि अंडप में खाली जगह होता है। अंडप कहते हैं कार्पेल को, और फ्लावर का ये फीमेल पार्ट है। फ्लावर में फीमेल पार्ट को हम लोग कहते हैं कार्पेल, और कार्पेल में एक रचना होता है जिसका नाम है ओव्यूल। ओव्यूल को कहते हैं अंडप हिंदी में। यह पूरा रचना कहलाता है कार्पेल। ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट हुआ फ्लावर का। और ये जो देखते हैं इसका नाम है ओवरी, अंडाशय। और इसी में एक रचना लगा रहता है, इसका नाम है ओव्यूल।
ओव्यूल यानी बीजांड। इसका नाम है स्टाइल, वर्तिका, और इसका नाम है स्टिग्मा मतलब वर्तिकाग्र। ये रहा कार्पेल का पार्ट, और कार्पेल को हिंदी में कहते हैं अंडप। ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट था फ्लावर में। और मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी देख लें। मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में आता है स्टेमन। स्टेमन में, स्टेमन को कहते हैं पुंकेसर हिंदी में, और कार्पेल को स्त्री केसर कहते हैं। तो पुंकेसर में देखते इसका नाम है पराग कोश। ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है फ्लावर का, पराग कोश, इंग्लिश में कहते हैं एंथर। और इसी में दाना जैसा रचना देख रहे हैं, इसका नाम है पराग कण। और ये जो रचना है यह लिखा है फिलामेंट यानी पुतंतु, फिलामेंट। मेन पार्ट स्टेमेन का है पराग कोश और परागकण। पूछ जाता है कि पराग कोश और परागकण किससे संबंधित है, तो पुंकेसर यानी स्टेमेन से। अब बहुत सारे स्टेमेन मिल करके बनाता है एंड्रोसियम, यानी कि एंड्रोसियम का एक यूनिट है स्टेमेन। बहुत सारे कार्पेल मिल करके बनाता है गाइनेशियम ना, यानी गाइनेशियम का यूनिट कार्पेल ना, यूनिट भी पूछता है। तो 16 नंबर का हो जाएगा कौन सा आंसर हो जाएगा बीजांड यानी डी, जो इंग्लिश में ओव्यूल लिखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर देखेंगे 17। क्वेश्चन नंबर 17, 17 में है कि किसी पानी की बोतल में पानी के द्वारा प्रयुक्त किए गए ऊर्ध्वगामी बल को क्या कहा जाता है। जैसे पानी ऊपर की ओर जो बल लगाएगा उस बल को हम लोग क्या कहते हैं, तो आंसर हो जाएगा उत्प्लावन बल। पानी में कोई वस्तु है उस पर जो बल लगाएगा पानी तो उसको कहते हैं उत्प्लावन बल, यानी फोर्स ऑफ बायंसी, यानी ए। 17 का ए हो गया। तो 17 क्वेश्चन अभी देखे। अब क्वेश्चन नंबर 18, 18 में है कि पौधे में स्रावित होने वाला वह हार्मोन जो कि विकास में मदद करता है, पौधे के डेवलपमेंट में मदद करता है, तो हो जाएगा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन को ही क्वेश्चन में ऑक्सीजन लिख दिया है, उसका लिखा आएगा ऑक्सीजन, इस तरह से ऑक्सीन या ऑक्सीजन, इंग्लिश में इस तरह से ऑक्सीजन। जिब्रेलिन भी एक हार्मोन है जो पौधे की वृद्धि में सहायक होता है। ऑक्सीजन पौधे की वृद्धि में सहायक, खरपतवार पर नियंत्रण रखता है, पत्ती फूल फल को झड़ने नहीं देता है। तो ये हो गया किसका, ऑक्सीजन का कार्य हो गया। जिब्रेलिन का कार्य है पौधे की वृद्धि में सहायक, बीजों के अंकुरण में सहायक, बड़े आकार के फूल फलों के उत्पादन में सहायक, बीजहीन फलों के उत्पादन में सहायक। ये होता है किसका, जिब्रेलिन का कार्य। और साइटोकाइनिन है तो ये पौधे में कोशिका विभाजन में सहायक है, पार्श्व कलिकाओं के निर्माण में सहायक होता है, आरएनए प्रोटीन के संश्लेषण में सहायक होता है। तो इस तरह से ये आप देख रहे थे प्लांट हार्मोन, जितना भी बात हम लोग किए वो प्लांट हार्मोन का है। और इंसुलिन एक हार्मोन है जो डायबिटीज में दिया जाता है, यानी कि शर्करा को नियंत्रित रखता है, वो जो हम लोग में होता है ना, शर्करा ये बढ़ जाता है मधुमेह में, डायबिटीज में, तो इसके लिए क्या दिया जाता है, इंसुलिन। तो ये 18 नंबर क्वेश्चन देख रहे थे और आ जाएंगे हम लोग 19 में। 18 का आंसर बोल दें कि 18 का आंसर हो जाएगा ए। और अब आते हैं हम लोग 29 में क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 देखेंगे। 19 में है कि 12 वोल्ट के विभवांतर वाले दो बिंदुओं के मध्य 4 कूलम्ब आवेश को स्थानांतरित करने में कितना कार्य करना पड़ेगा, यानी हमको निकालना है W। और W is equal to पढ़ते हैं क्या, W is equal to VQ। W बराबर क्या होता है VQ, जहां W हो गया कार्य, ये हो गया विभव या विभवांतर बोलते हैं, और Q हो गया आवेश। तो W बराबर हो जाएगा, वोल्ट कितना दिया है तो 12 और Q है 4, तो बरचौ 4800, कार्य के लिए जूल लिखते हैं तो 48 जूल हो गया। तो आंसर हो जाएगा 19 का 48 जूल, यानी B। 19 का हो गया B। अब क्वेश्चन नंबर चलेंगे 20। 20वां क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 20।
20 में है कि राइजॉइड के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। सही नहीं है वो खोजना है। तो राइजॉइड पहले बतला दे कि राइजॉइड जड़ जैसा रचना होता है जो ब्रायोफाइटा में पाया जाता है, जिसे पौधा जमीन से चिपका रहता है और जल खनिज लवण को भी एब्जॉर्ब करता है, और रहता है कि ब्रायोफाइटा में ना। अब चॉइस देखिए, चॉइस में है कि इसकी संरचना और कार्य सामान्य भूपादप के मूल रोम के समान है। सही है, मूल रोम का काम क्या है? जल का अवशोषण, ये भी जल का अवशोषण करेगा। दूसरा ये कि ये ब्रायोफाइटा के निचली बाह्य त्वचा कोशिकाओं से बढ़ने वाली उभार होते हैं, यानी कि ब्रायोफाइटा में पाया जाता है, बाहरी सतह से निकलता है, सही है। तीसरा है कि एपिथेलियम ऊतक में बने बहुकोशिकीय संरचनाएं होती है, तो एपिथेलियम ऊतक जंतुओं में होता है, पौधा में एपिथेलियम ऊतक नहीं होता है, इसलिए आंसर कौन सा हो जाएगा? सी। और 4 में है कि राइजॉइड की सहायता से यह अंतः स्तर से जुड़ा रहता है। राइजॉइड से क्या पौधा अटैच रहता है जमीन से, सही है, तो इसका अंदर गलत कौन हो गया? सी। तो 20 का सी। 20 क्वेश्चन देख चुके हैं, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21। 21 में है कि वह समूह जो प्रथम आयनीकरण क्षमता के सही क्रम को दर्शाता है। तो देखिए बेरिलियम इसका 4 होता है, उसके बाद है मैग्नीशियम, उसके बाद है कैल्शियम। तो बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम ये सेकेंड ग्रुप का तत्व है, ग्रुप नंबर 2 का तत्व है। और ऊपर से नीचे जब आते हैं, ऊपर से जब नीचे आएंगे तो परमाणु का आकार बढ़ेगा, परमाणु का आकार बढ़ेगा तो आयनन विभव का मान घटेगा। तो आयनन विभव बेरिलियम का ज़्यादा, उससे कम मैग्नीशियम का, उससे कम कैल्शियम का, तो यानी वर्ग में, वर्ग माने ग्रुप, वर्ग में ऊपर से नीचे आते हैं तो परमाणु का आकार बढ़ते जाता है, और परमाणु का आकार बढ़ेगा तो आयनन विभव, इलेक्ट्रॉन बंधुता, विद्युत ऋणात्मकता तीनों कम हो जाएगा, घट जाएगा। और आवर्त में बाएं से दाएं जाते हैं तो आयनन विभव, विद्युत ऋणात्मकता, इलेक्ट्रॉन बंधुता सब बढ़ जाएगा। आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर परमाणु का आकार छोटा होता है, लेकिन वर्ग में ऊपर से नीचे आते हैं तो परमाणु का आकार बढ़ते जाता है। इससे भी क्वेश्चन निकलता है, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो 21 का आंसर हो जाएगा सी।
हमारे सोडियम, पोटासियम, लिथियम ये एक निश्चित क्रम में नहीं है। बोरन, कार्बन, नाइट्रोजन, सिलिकॉन तो ये भी दिखा रहा है एक निश्चित क्रम में नहीं है। निश्चित क्रम में बेरिलियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम एक निश्चित क्रम में है, जो वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर आकार बढ़ेगा। तो 21 का देखें। अब देखेंगे 22 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 में है कि निम्नलिखित में से क्या ऊर्जा के रूपांतरण के संबंध में गलत है। अब एक एक करके देखना होगा। पहला चॉइस है कि विद्युत बैटरी के प्रयोग से रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में बदलता है, सही है। बैटरी या सेल क्या करता है कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, सही है। दूसरा नंबर चलेंगे कि विद्युत हीटर के प्रयोग से विद्युत ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होता है, ये गलत हो जाएगा। विद्युत ऊर्जा को हीटर किसमें चेंज करेगा? ऊष्मा ऊर्जा में। विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है कौन? हीटर। तीसरा है कि विद्युत बल्ब के प्रयोग से विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित होता है। ये विद्युत बल्ब क्या विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलता है, सही है। और चार में कुसुमीय शक्ति संयंत्र में ऊष्मीय ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में आंसर हो जाएगा कौन सा? आंसर हो जाएगा बी, यानी 22 का बी। और क्वेश्चन नंबर 23, क्वेश्चन नंबर 23 में है कि जी का मान के वास्तविक मान से कम होता है। देखिए जी पृथ्वी के अंदर जाते हैं तो ये घटता है, पृथ्वी की सतह से ऊपर भी घटता है, ये पृथ्वी की सतह पर मैक्सिमम होता है। ऐसे चलें तो ध्रुव पर सबसे ज़्यादा, विषुवत रेखा पर सबसे कम और पृथ्वी के केंद्र में शून्य होता है। तो ये हो जाएगा कि पहाड़ों पर जैसे जाएंगे जी का मान घटते जाएगा, तो आंसर हो जाएगा डी, 23 का डी। और अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर 24, क्वेश्चन नंबर 24 में क्या है? 24 में है कि दिए गए विकल्पों में से निम्नलिखित कथन के लिए सही विकल्प का प्रयोग करें। पदार्थों का वांडरवाल आकर्षण बल निहित होता है किसमें? वांडरवाल फोर्स जान लीजिए कि ये बहुत कम रेंज का बल होता है, बहुत कम इस बल का प्रभाव पड़ता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी आर्गन ना, इसमें बहुत कम बल का प्रभाव पड़ता है। तो और 25 नंबर, क्वेश्चन नंबर 25 देखेंगे।
25 में है कि F2 generation में फिनोटाइपिक रेशियो, F2 generation में फिनोटाइपिक रेशियो, ये डाई हाइब्रिड क्रॉस का, द्विसंकरण क्रॉस का क्वेश्चन है। और द्विसंकरण क्रॉस में डाई हाइब्रिड क्रॉस का मतलब होता है कि जब दो भिन्न लक्षण के बीच क्रॉस कराते हैं तो ऐसी क्रिया को कहते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस या द्विसंकरण क्रॉस। और F2 generation में इसका अनुपात होता है 9:3:3:1। ये द्विसंकरण क्रॉस का हो गया, द्विसंकरण cross, di hybrid cross English में कहेंगे। और एक मोनोहाइब्रिड क्रॉस होता है जब एक ही लक्षण के दो भिन्न गुण के बीच जब क्रॉस कराएंगे तो उसको कहा जाता है मोनोहाइब्रिड क्रॉस। तो लक्षण इसमें दो अलग अलग है, लेकिन मोनोहाइब्रिड में एक ही लक्षण, इस मान लें कि लंबा पौधा बौना पौधा, लक्षण सेम है, उसकी लेंथ दिखा रहा है, लेकिन गुण अलग अलग है, एक लंबा एक बौना। तो जब एक ही लक्षण के दो भिन्न गुण के बीच क्रॉस कराएंगे तो उसको कहते हैं मोनोहाइब्रिड क्रॉस, यानी एक संकरण क्रॉस। और एक संकरण क्रॉस में F2 generation में, यानी दूसरी पीढ़ी में, इसका अनुपात है 3:1, फिनोटाइपिक रेशियो कहलाता है। माने बाहरी गुण के आधार पर देखते हैं फिनोटाइपिक रेशियो। ये फिनोटाइपिक रेशियो किसके लिए? मोनोहाइब्रिड क्रॉस, माने एक संकरण क्रॉस के लिए, मोनोहाइब्रिड क्रॉस। आई क्रॉस के बारे में बतलाए थे मेंडल। मेंडल को कहते हैं फादर ऑफ जेनेटिक्स। पूछता है कि निम्नलिखित में किन्हें फादर ऑफ जेनेटिक्स कहते हैं, तो मेंडल को ना। और ये एक संकरण क्रॉस और द्विसंकरण क्रॉस के बारे में किसने बतलाया था? मेंडल ने। तो इस तरह से 25 क्वेश्चन का हम लोग डिस्कशन देखें। फिर कल भी एक टेस्ट होगा, 25 क्वेश्चन का टेस्ट भी देखते रहेंगे, क्वेश्चन बनाते रहेंगे। क्वेश्चन भी बहुत उपयोगी होगा, जो हर एक परीक्षा के लिए ज़रूरी है आप लोग को। इसलिए क्वेश्चन को बार बार देखते रहेंगे ना, वीडियो देखते रहें। हर एक वीडियो अभी तक 20-22 को करीब वीडियो हो चुका है ना। शुरू से अपना देखते जाएंगे, सब में कंसेप्ट है। सेल पूरा चैप्टर है, टिश्यू पूरा चैप्टर, चूँकि दोनों से क्वेश्चन खूब पूछता है। फिर ये फिजिक्स में करंट पूरा दिए हैं, 5 लेक्चर हो चुका है फिजिक्स में, पांचों है उपयोगी, चूँकि करंट से क्वेश्चन खूब पूछता है। आगे फिर हम एक चैप्टर केमिस्ट्री देंगे, एसिड बेस साल्ट, उसके बाद पीरियोडिक टेबल में आएंगे। अब फिर हम लोग घूमेंगे। तो इस तरह से परीक्षा तक हम लोग पूरा कर लें ना।